हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालविया है और मैं आपका स्वागत Online Padhai पर करती हूँ। आज के इस video में हम करेंगे अपना सेट नंबर फोर सॉल्व। और इससे पहले कि अगर आपने तीन सेट्स नहीं देखे हैं, set number one, set number two, set number three, तो जाकर जरूर देख लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही साथ मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगी आपको सारे ये, अ, सेट्स, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ह-, हमारे सेट्स हैं प्रीवियस ईयर आस्क्ड क्वेश्चन जो कि बीपीएससी ने पूछे थे अपने जो पिछले जो टीचिंग एग्जाम्स लिए हैं TRE 1, TRE 2 में। तो अगर अभी तक नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लो, आपके नॉलेज को बहुत बढ़ाएगा, बिलीव करो। और आज का सेट हमारा है ये सेट नंबर फोर। इसमें हम आज सॉल्व करने जा रहे हैं class six to class eight के science के क्वेश्चंस। आधे क्वेश्चंस आज सॉल्व करेंगे, आधे क्वेश्चंस कल सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपका ये तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं आपके science के, तो, अ, इसको दो पार्ट में बनाना जरूरी था, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाता और आप भी बोर हो जाते देखने में। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम तैयारी करते हैं हमारे अपकमिंग एग्जाम बीपीएससी की टीचिंग का एग्जाम जो कि TRE 3 यहाँ पर होने वाला है आपका मार्च में, तो उसकी यहाँ पर हम science की तैयारी करते हैं। प्लस आपको science के साथ साथ आपको इंडियन नेशनल मूवमेंट का आपको वन लाइनर मिलने वाला है, वो वन लाइनर जरूर कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में वो आपको बहुत हेल्प करेगा, बिलीव करिए। और वो वन लाइनर मैं आपको, मैंने पीपीटी बना रही हूँ उसकी, उसको मैं जल्दी जल्दी आपको बताती जाऊंगी, सुनाती जाऊंगी, आप उसको सुन लीजिएगा, उसका पीडीएफ आप टेलीग्राम में देख लीजिएगा, तो आपको उस वन लाइनर से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में, आप देखिएगा। चलिए आइए अब ज़्यादा समय नहीं वेस्ट करते हुए सीधा स्क्रीन पे चलते हैं। और एक और आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन, ज्वाइन किया है तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको सारे पीडीएफ मिल जाते हैं, हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाता है। प्लस अगर किसी दिन क्लास नहीं होनी है तो भी वहां पर मैं आपको पहले से ही बता देती हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर चलता है दस का डोज, तो ये दस का डोज लेना नहीं भूलेंगे आप, तब तक आपको लेना है इस दवा को, ये डॉक्टर की दवा है प्रिस्क्राइब्ड, और ये तब तक नहीं भूलना है जब तक आपका एग्जाम ना हो जाए। तो ये हैशटैग दस का डोज जरूर लीजिए, रोज लीजिए। और sharp ten A M in the morning आपके पास एक लेक्चर आ जाता है, मंडे टू सैटरडे आपको लेक्चर्स मिलते हैं, तो इन लेक्चर्स का फायदा उठाइए और अपने एग्जाम को फिक्स कर लीजिए, अपनी सीट को फिक्स कर लीजिए। चलिए बस अब ज़्यादा समय नहीं वेस्ट करूंगी आपका, सीधा स्क्रीन पर चलते हैं और स्क्रीन पर चीज़ों को समझ।
तो चलिए आइए क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो ये हमारा आज 6 टू 8 का क्वेश्चन है और ये आपको 6 टू 8 के क्वेश्चन दो पार्ट में मिलेंगे, पार्ट 1 और ये आपका पार्ट 2, क्योंकि आपके क्वेश्चंस जो हैं वो 111 से लेकर 150 तक थे, तो काफ़ी क्वेश्चन है और इसको एक बार में मैं आपको बताऊंगी तो आप भी बोर हो जाएंगे, और वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसको दो पार्ट्स में समझेंगे, प्रॉपर समझेंगे, ठीक है। और ये साथ ही साथ किन के लिए इंपॉर्टेंट है, तो जो भी एग्जाम देने जा रहे हैं, चाहे वर्ग आप कक्षा 1 से 5 तक के हों, चाहे 6 से 8 के हों, चाहे आप 9 से 10 वर्ग को बिलोंग करते हैं, ये सारे क्वेश्चंस आपके जो आपने नॉलेज रखी हुई है उसको और बढ़ाएंगे। तो ये सारे वर्ग के लोग जरूर क्वेश्चन देखिएगा, क्योंकि जब मैंने पेपर को एनालाइज किया तो मैंने ये पाया कि नाइन टू ए नाइन तक और टेंथ का जो पेपर आया था उससे पेपर ये क्या सिक्स टू एट वालों का अप लेवल था। मतलब नाइन टू टेंथ वाले बच्चों के जो पेपर उन्होंने देखा तो वो पेपर लेवल का उसका स्तर था वो कम था, किसके science के क्वेश्चंस का, किससे अगर कंपेयर करूँ सिक्स टू एट लेवल से, तो हो सकता है कि लेवल को इधर उधर कर दें। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चंस को जरूर देखिएगा और अपनी नॉलेज को बढ़ाइएगा। चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, ये आपका लाइट चैप्टर से क्वेश्चन है, two thin convergent lenses of power five dioptre and four dioptre. जैसा जो बोला जा रहा है वैसा लिखते जाएंगे। ये क्वेश्चन आपका ट्वेल्थ एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है, तो चीज़ें तो उन्होंने अप लेवल की पूछी ही है, पर स्टार्टिंग के जो पाँच छः क्वेश्चन है काफ़ी अच्छे लेवल के हैं, तो उससे घबराइएगा मत। ये समझ लीजिएगा कि आगे ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन ही इतने लेवल के होंगे, आगे आप बाकी जो क्वेश्चन है वो बहुत क्वेश्चन आप खुद सॉल्व कर पाएंगे, पर स्टार्टिंग के क्वेश्चन रियल में बहुत अच्छे लेवल के और उन्होंने ट्वेल्थ और इलेवंथ को टच करते हुए एनसीईआरटी से पूछा है। तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो टू कन्वर्जेंट लेंसेज हैं, दो अभिसरणकारी लेंसों को समाक्षीय रूप से समाक्षीय रूप से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर अलग-अलग रखा गया है। मतलब लेंस को आपको कुछ इस तरीके से रखा गया है और इसके बीच की दूरी क्या दे के रखी है, 10 सेंटीमीटर, ठीक है, 10 सेंटीमीटर इसकी दूरी दे के रखी है। साथ ही साथ इन्होंने क्या बोला है कि आपको एक लेंस जो है वो 5 डायोप्टर का है और दूसरा लेंस आपका 4 डायोप्टर का है, तो ये आपको इसकी पावर देकर रखी है, ठीक। इतना आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब आपसे पूछा है क्या, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ आपसे पूछी गई है। तो पावर का फोकल लेंथ का क्या रिलेशन होता है, power is equals to one upon F, ये रिलेशन आपने पढ़ा है। चलिए आइए इस सब रिलेशन को यूज करते हुए क्वेश्चन को अच्छे से हम सॉल्व करते हैं और मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगी तो आपको इसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा किसके हिसाब से है, ये क्वेश्चन हमारा कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज के चैप्टर से, ये मतलब लाइट के चैप्टर में एक टॉपिक है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, उससे ये क्वेश्चन है। तो उसमें फॉर्मूला क्या लगता है, देखिए क्या क्या चीज़ें पहले गिवन है, जो जो चीज़ें हमें गिवन है वो हम देख लेते हैं। तो पावर 1 कितनी दे के रखी है हमें, 5 डायोप्टर, पावर 2 कितनी दे के रखी है, 4 डायोप्टर, ठीक है। साथ ही साथ आपको क्या दे के रखा है, आपको दूरी दे के रखी है, डिस्टेंस क्या है आपको 10 सेंटीमीटर दिया है, जिसको आपको मीटर में बदलना होगा तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा आपका वन बाय टेन मीटर आ जाएगा जब आप सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, इस हिसाब से आप इसको कन्वर्ट कर लेंगे। अब फॉर्मूला क्या यहाँ पे लग जाएगा, पावर, जस्ट अ सेकेंड, ये क्या हुआ, हाँ, तो अब क्या हो जाएगा पावर का formula, power equals to P one plus P two plus सॉरी माइनस आपका डी पी वन और पी टू, ये फॉर्मूला यहाँ पर आपका यूज होगा, ठीक है। इसको, इसको या नोट कर लेंगे क्योंकि हो सकता हो आगे भी आपका रिपीट हो ये क्वेश्चन, तो इस हिसाब से आप इस फॉर्मूले को जरूर नोट करेंगे, ठीक है। ये फॉर्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात कर लेते हैं इसकी वैल्यूज हमें पुट करनी है। तो पी हमको, पी क्या है, पी फाइनल है या आपको कंबाइंड पी है, और पी वन की वैल्यू कितनी दे के रखी है, फाइव, प्लस पी टू कितनी दे के रखी है, फोर, माइनस डी आपका क्या हो जाएगा, डिस्टेंस। डी क्या है आपकी, ये जो डी है ये आपकी डिस्टेंस है, दूरी है दो आपके लेंसेज के बीच की, ठीक है। दो लेंस कुछ इस तरीके से है, एक ये ये लेंस और एक ये लेंस, और इसके बीच की दूरी क्या हो गई, ये आपकी डी दूरी हो गई, जो कि वन बाय टेन आपकी मीटर है, ठीक है। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे one by ten into five into four. अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो पावर क्या हो जाएगी, नौ माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, और फोर में से टू माइनस गया तो टू बचा, ठीक है। तो पावर आपकी आ जाएगी सेवन डायोप्टर। ये क्या हो गई, पावर आपकी सेवन डायोप्टर आई, ये कंबाइंड पावर आपकी आई। अब आपको क्या निकालना है, आपको क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में आपको बोला है कि आपको फोकल लेंथ निकालना है, मींस एफ को की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो पावर और फोकल लेंथ का क्या रिलेशन हो जाएगा, इसको भी अब आप याद करेंगे, power equals to one by F होता है, ठीक है। अब जैसे ही होता है तो आप इसमें एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं, F equals to one by P हो जाएगा, ठीक है। एफ की वैल्यू क्या हो गई, वन बाई पी हो गई, ठीक। तो चलिए देख लेते हैं। तो अब क्या हो जाएगा, अब इसमें एफ लिख देंगे आप इधर, और आपको पी कितना निकला है, वन बाय सेवन, सेवन निकला है तो वन बाय सेवन हो जाएगा। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो zero point one four centimetre, sorry metre आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी फोकल लेंथ आएगी। अब देख लेते हैं इसको हम ऑप्शंस में कि आपको कहाँ पे ये चीज़ दी हुई है। तो आपको ये कहीं भी ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है, तो आप इसमें लगा देंगे नन ऑफ द अबव, ठीक है। इसमें क्या आप लगा देंगे, नन ऑफ द। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अभी आपका ट्रांसफार्मर से क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन अच्छा लेवल का है, ये भी आपका इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। तो आइए इसको समझ लेते हैं। क्या है, एक आइडियल ट्रांसफार्मर है, इसको यूज किया जा रहा है कितना, 220 वोल्ट लाइन में to deliver 2 ampere at 110 volt. The current flowing in primary, primary of the transformer is. आपको ना इसमें क्वेश्चन में बहुत आसान सा एक फॉर्मूला लगना है, तो आप उस फॉर्मूले को याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए मैं पहले बता देती हूँ आपको चीज़ें। तो जो ट्रांसफार्मर है उसके अंदर जो ट्रांसफार्मर होता है इसके अंदर पावर क्या होती है, कांस्टेंट होती है, ठीक है। पावर हमेशा कांस्टेंट होती है, इस बात को आप याद रखेंगे। तो पावर का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, power equals to V into I, ठीक है। पावर क्या हो जाता है, वी इंटू आई हो जाता है। अब आपको क्या दिया है, दो तरह का दिया है कि एक प्राइमरी दिया है, प्राइमरी, और दूसरा क्या हो जाएगा फिर सेकेंडरी। तो अगर मैं इसको प्रॉपर सॉल्यूशन के साथ आपको मैं बताऊं तो आपको क्या क्या चीज दी हुई है, एक सेकेंड अभी हम देख लेंगे क्या क्या दिया है, ठीक है। तो चलिए समझ लेते हैं। तो आपको क्या हो जाएगा, वोल्टेज प्राइमरी, into current primary बराबर हो जाएगा voltage secondary into current secondary, ठीक है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि पावर हो जाता है आपका V into आई, ठीक है। पावर का क्या फॉर्मूला होता है? V into आई। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? V P I P बराबर हो जाएगा वी एस I S के। आपको सिर्फ ये फॉर्मूला पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। आइए अब देख लेते हैं कि क्या क्या दिया है हमको। वीपी कितना दे के रखा है? वीपी हमको दे के रखा है 220 वोल्ट। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, इसको हम एफ से भी लिख सकते हैं, वीपी अपॉन वी एस बराबर हो जाएगा I S upon में I P, ठीक है। अब इसको कैसे लिख सकते हैं? वीपी हमारा कितना है? 220 वोल्ट, और क्या है वी एस देखते हैं क्या दिया है। वी एस हमारा हो जाएगा, वी एस हमारा 110 वोल्ट है, ठीक है, 110 वोल्ट बराबर I S कितना है? I S देख लेते हैं एक बार। I S हमारा है 2 एम्पियर, ये रहा I S. आई क्या है? करंट है, और एस क्या है आपका? सेकेंडरी, ठीक है। तो आई आई I S क्या हो जाएगा? 2 एम्पियर, और आई ए हमको, I P sorry हमको निकालना है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, वोल्ट से वोल्ट गया, वन से वन, जीरो से जीरो गया, इलेवन वन ज़ा, इलेवन टू ज़ा, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये 2 से 2 गया, तो I P आपका हो जाएगा 1 एम्पियर, ठीक। यही आपसे पूछा था, तो आपका I P क्या हो जाएगा इधर 1 एम्पियर, ठीक है। समझ आया आपको क्या करना था? आपसे क्या पूछा था? करंट जो फ्लो करे किसमें? प्राइमरी, मतलब ट्रांसफार्मर में जो करंट है वो प्राइमरी करंट पूछा है, सेकेंडरी दिया हुआ है आपको। यहाँ पर वोल्टेज कितना दिया है? प्राइमरी भी वोल्टेज दिया है, और आपका डिलीवर कितना है, इसको 110 वोल्ट करना है, मतलब कम वोल्ट करना है, ठीक है। तो ये क्या है, पहले ज़्यादा वोल्ट था और कम वोल्ट का करंट क्या है, डिलीवर करना है। तो आपको ये वोल्टेज दिया है वी वन और मतलब वी प्राइमरी और वी सेकेंडरी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको I hope clear हुई होंगी। चलिए इसको मैं चलिए अब ट्रांसफार्मर के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ट्रांसफार्मर होता क्या है। तो ट्रांसफार्मर एक ऐसी डिवाइस है, एक ऐसा उपकरण है जो कि कहाँ पे पावर, पावर को ट्रांसमिशन में, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है उसके पावर को ट्रांसमिशन में मदद करता है। मतलब ट्रांसफार्मर एक उपकरण है जिसका उपयोग विद्युत ऊर्जा के विद्युत संरक्षण, संचरण में किया जाता है, ठीक है। तो आपको क्या है, विद्युत संचरण में इसका काम, इस उपयोग में ये लाया जाता है, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि ट्रांसफॉर्म जो ट्रांसमिशन करंट होता है वो एसी होता है। हमेशा ट्रांसफार्मर में जो करंट होता है वो एसी होता है, और ये या तो इंक्रीज करने में या डिक्रीज करने में जो भी वोल्टेज आ रहा है, इसको वोल्टेज को या तो वो बढ़ाता है ट्रांसफार्मर या तो वो घटाता है, ठीक है। और ये किसमें आप बिना आवृत्ति को में बदलाव किए, तो ये ट्रांसफार्मर का काम होता है। ये ट्रांसफार्मर का काम भी आपको जरूरी है एग्जाम के लिए। हो सकता है इस बार न्यूमेरिकल पूछा हो, अगली बार आपसे ट्रांसफार्मर की बातें पूछ ले, तो इसलिए इसको मैंने यहाँ पे स्लाइड में डाला है, तो आप इसको जरूर याद रखेंगे। फिर transformer works on the basic principle of electromagnetic induction, ये वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
अगर आपका वन लाइनर टाइप का कोई क्वेश्चन आता है कि ट्रांसफार्मर किसके प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। ठीक, ट्रांसफार्मर विद्युत चुंबकीय प्रेरण, प्रेरण के मूल सिद्धांत पर काम करता है। ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, आपका क्या हो जाएगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, दो तरह के ट्रांसफार्मर होते हैं। स्टेप अप ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, ये वोल्टेज को इंक्रीज करता है। अप है तो मतलब क्या हो गया, कम होगा वोल्टेज, तो ये कम वोल्टेज को क्या करेगा, बढ़ा देगा। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे, स्टेप अप है तो बढ़ा देगा, स्टेप डाउन है तो वो वोल्टेज को घटा देगा। I hope आपको ट्रांसफार्मर के सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा the radius of a curvature of a path of a charge particle. ये भी आपका class eleven twelfth NCERT book का क्वेश्चन है। तो ये स्टार्टिंग के जो छः सात क्वेश्चन है, क्वेश्चन को देख के तो सीरियसली कोई भी हिल जाएगा, पर आपको हिलना नहीं है, आपको ये सोचना है कि आगे हो सकता है क्वेश्चन आसान हो, क्योंकि आगे क्वेश्चन का लेवल ईजी है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। The radius of a curvature of a path of a charge particle in a uniform magnetic field is directly proportional to. तो अब क्या इसमें बोल रहे हैं कि अगर कोई भी आपको एक चार्ज पार्टिकल है और जो कि एक मैग्नेटिक फील्ड में जा रहा है, तो उसके रेडियस ऑफ अ कर्वेचर पे क्या फर्क पड़ेगा, वो किसके ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, आपसे ये पूछा जा रहा है। ठीक है, तो आइए इसको समझ लेते हैं। इसको समझने के लिए चलिए इसको समझने के लिए हम एक अलग से स्क्रीन पर चलते हैं। तो आइए देख लेते हैं। देखो मान लो ये मेरे पास एक चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, ये मेरे पास क्या है, चार्ज पार्टिकल है, जो कि we velocity से, इसकी वेलोसिटी क्या है, इसका वेग क्या है, वी वेलोसिटी, वी वेलोसिटी से चल रहा है, मूव कर रहा है। और ये मेरे पास इधर क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो ये क्या हो गया, मैग्नेटिक फील्ड, इसको हम डिनोट करते हैं किससे, बी से। बी हम एक सिंबल होता है मैग्नेटिक फील्ड का। ऐसे ही आपका जो यहाँ पे क्या है, ये यहाँ पे जब प्रवेश करेगी, अंदर जाएगी, तो जब ये अंदर जा रही होगी इसमें, तो आप यहाँ पर देखेंगे ये अंदर जाएगी तो ये धीरे से क्या है, घूम जाएगी। ठीक है, ये इसका जो बल लग रहा है, जो फोर्स लग रहा है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फोर्स लगेगा, तो यहाँ पे जो फोर्स लगेगा ये इसको फोर्स को क्या करेगा, इसको घुमा देगा। ठीक है, ये जो आपको कहाँ से, ये चार्ज पार्टिकल यहाँ से गया और सीधे होकर क्या हो जाएगा, ये आपका इधर से मुड़ जाएगा। ठीक है, तो अब क्या हुआ कि ये चार्ज पार्टिकल गोल गोल होकर मूव करने लगेगा। तो इसमें क्या लगा, इसमें आपका पहले तो चीज हो गई ये सीधे गई रेखा और ये वेलोसिटी we से गया चार्ज पार्टिकल और जाकर ये मूव होने लगा। अब इसमें क्या लगेगा, इसमें लग जाएगा right hand thumb rule, right hand thumb rule लग जाएगा, जिसमें फोर्स जो है वो नीचे की साइड को लगता है कुछ इस तरीके से, जो कि हमेशा फोर्स हमेशा डाउनवर्ड साइड में लगता है। इस बात को आप याद रखेंगे। अब एक बात होती है कि किसी भी चार्ज पार्टिकल को अगर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ये एक चार्ज पार्टिकल था, इसको आप मैग्नेटिक फील्ड के अंदर डाल रहे हैं, आपने डाला इसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ये क्या था, चार्ज पार्टिकल था। ठीक है, बात को समझेंगे। इसको आप जब भी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर डालेंगे तो क्या होगा, जैसे ही वो इसके लंब, इसके क्या परपेंडिकुलर जाता है, लंबवत जाता है, जैसे ही परपेंडिकुलर जाता है तो वो अंदर जाने के बाद सर्कुलर मोशन को स्टार्ट कर देता है। ये भी आपसे आगे इस, यही जो मैंने पॉइंट बोला इसी को आपसे एक और क्वेश्चन के फॉर्म में उन्होंने पूछ लिया। तो मतलब अगर किसी का ये क्वेश्चन ठीक हुआ होगा तो उसका अगला क्वेश्चन भी ठीक हो गया होगा।
ठीक है, तो अब यहाँ पे अंदर ये गया तो मतलब कैसा गया, ये यहाँ पे गया स्ट्रेट गया और ये इस पे परपेंडिकुलर पड़ा और अंदर जाके ये गोल गोल घूमने लगा। ठीक है, अब जब ये गोल गोल घूमने के कारण इसके ऊपर कौन सा फोर्स लग रहा है, तो ये फोर्स लग रहा है कौन सा, सेंट्रीपिटल फोर्स। ठीक है, ये कौन सा फोर्स लग रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा। अब सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या हो जाता है, एफ सी बराबर हो जाएगा एम वी स्क्वायर अपॉन में आर. ठीक है, ये फॉर्मूला होता है सेंट्रीपिटल फोर्स का। अब बात कर लेते हैं एक जो फोर्स आपका मैग्नेटिक फोर्स होता है, मतलब मैग्नेटिक फोर्स। ठीक है, फोर्स कैसा, मैग्नेटिक फोर्स, ये हो जाएगा बी क्यू वी. बी क्या है आपकी मैग्नेटिक फील्ड और क्यू क्या है, चार्ज है, वी वेलोसिटी है। अब दोनों फोर्स है, इसको मैं अगर इक्वल्स रख दूं, मतलब बी सी पी बराबर हो जाएगा किसके, एफ एम, मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा बी सी पी बराबर एफ एम के। ठीक है, तो इसको आ, करते हैं सॉल्व। चलिए, तो कैसे हो जाएगा, एम वी स्क्वायर अपॉन में आर बराबर हो जाएगा किसके, बी क्यू वी. ठीक, अब वी से क्या गया, वी चला गया। ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, अब आपका आएगा, जस्ट अ सेकेंड मार्कर चेंज कर लेती हूँ। यहाँ पे आर क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा एम वी अपॉन में बी क्यू। ठीक है, ये आपका आ गया। अब एम क्या है यहाँ पर, एम हो जाएगा आपका मास। ठीक है, वी क्या है आपकी वेलोसिटी है। ठीक, बी क्या है आपकी मैग्नेटिक फील्ड है। इसका सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा, चिंता मत करिएगा, टेलीग्राम चैनल पर मैं इसकी पीडीएफ सेंड कर दूंगी। क्यू क्या है आपका चार्ज है। ठीक है, और एमवी, और आप जानते हैं कि एमवी क्या होता है, एमवी होता है आपका मोमेंटम। ठीक है, संवेग जिसको बोलते हैं। तो अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आर जो है, आप फिर से मार्कर चेंज करके मैं आपको बताती हूँ, ये जो आर है ये आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके दिख रहा है, जो आर क्या हो गया आपका, आर आपका क्या हो गया, आर आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गया। तो आर क्या है, आर रेडियस है, तो आर आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके दिख रहा है, एम इंटू वी के दिख रहा है। और आर ही आपको इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके दिख रहा है, बी क्यू के दिख रहा है। तो आप डायरेक्टली बोल सकते हैं कि radius of a curvature directly proportional to M V है। तो इसलिए मैं ये भी लिख सकती हूँ कि रेडियस ऑफ कर्वेचर किसके बराबर हो जाएगा, radius of curvature, radius of curvature directly proportional हो जाएगा। एमवी क्या होता है, मोमेंटम होता है, तो मैं डायरेक्टली लिख सकती हूँ कि ये किसके बराबर हो जाएगा, ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, आपके संवेग के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ठीक है, तो यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, ये प्रॉपर आपको पूरा डेरिवेशन उन्होंने इस क्वेश्चन में करा दिया है, तो ये तो क्वेश्चन का लेवल अच्छा था। ठीक है, इस क्वेश्चन को देख लीजिएगा, हो सकता है रिपीट अगर क्वेश्चन होगा तो आप इसमें डायरेक्टली आंसर क्या लगा सकते हैं, आप इसमें डायरेक्टली आंसर लगा सकते हैं कि जो रेडियस ऑफ अ कर्वेचर है, कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक आवेशित कण के के एक मार्ग की वक्रता त्रिज्या का सीधा मतलब वक्रता त्रिज्या का सीधा अनुपात आपका किससे हो जाएगा, आपका आवेशित कण के संवेग से। ठीक है, I hope आपको ये मैं एक्सप्लेन कर पाई होंगी। ये चैप्टर आपका क्लास इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स में है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, when a proton injected in a magnetic field moves perpendicular to the line of a force it follows. अभी हमने ये क्वेश्चन में किया, देखिए आप जस्ट इसके बाद वाला क्वेश्चन आपको दिख गया जो हमने पहले अभी डेरिवेशन किया था एक, अभी जस्ट इससे पहले, उसके बाद का ये जो क्वेश्चन है आपको ये सेम दिख गया, ठीक है। मतलब एक ही एक अगर क्वेश्चन किसी को आता होगा तो ये क्वेश्चन तो भाई उसने निकाल दिया होगा। अगर एक कोई प्रोटॉन है, प्रोटॉन है अगर इस पर को क्या किया, एक मैग्नेटिक फील्ड में इंजेक्ट किया, मैग्नेटिक फील्ड है बी से जिसको डोनेट करते हैं प्रोटॉन, और ये आपका एक चार्ज पार्टिकल है। अब ये जैसे ही मूव करेगा, क्या उसके परपेंडिकुलर मूव करेगा to the line of a force it follows. जैसे ही इसके ऊपर परपेंडिकुलर जाएगा ये क्या करेगा, ये ऐसे कुछ सर्कुलर पाथ इसका क्या है ये फॉलो कर लेगा। और फोर्स क्या लगेगा इसका, हमेशा डाउनवर्ड लगेगा, ये भी याद रखेंगे। इसमें राइट हैंड थंब रूल लगेगा, राइट हैंड थंब रूल लगेगा और फोर्स आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। तो ये कैसा पाथ शो करेगा, ये आपका सर्कुलर पाथ जो है वो शो करेगा। कहाँ करेगा आपका, वृत्तीय पथ का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, the resistivity of a given conductor depends upon. अब इसमें रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस की बात है, तो ये, ये वाला देखिए यहाँ से आना आपको थोड़ी सी सांसें आप भर सकते हैं क्योंकि ये आपको क्वेश्चन दिख रहा है क्लास टेंथ एनसीईआरटी का, ठीक है। तो इसमें क्या है, द रेजिस्टिविटी मतलब किसी दिए गए चालक की प्रतिरोधकता निर्भर करती है। तो देखो रेजिस्टिविटी किस पे निर्भर करती है, इस बात को आप याद रखेंगे, रेजिस्टिविटी टेम्परेचर पर निर्भर करती है, ठीक है। और होती दो चीजें होती हैं, एक रेजिस्टिविटी होती है और एक आपका रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। तो रेजिस्टिविटी जो डिपेंड करती है ये आप याद रखेंगे, मैं किसकी बात कर रही हूँ, रेजिस्टिविटी की। तो रेजिस्टिविटी आपकी डिपेंड करती है किसमें, दो चीजों पे, एक तो property of a material, property of material किस चीज का बना हुआ है वो भी कोई भी सामान, और ये प्रॉपर्टी ऑफ अ मटेरियल किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है टेम्परेचर, तापमान पर। तो रेजिस्टिविटी की बात आएगी तो आप ये दो चीज याद रखेंगे। अगर बात आ जाती है रेजिस्टेंस की, अगर बात आ जाती है किसकी, रेजिस्टेंस की, रेजिस्टेंस की बात जैसे ही आएगी तो ये किस पे किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है लेंथ के ऊपर, ये डिपेंड करता है एरिया के ऊपर, ये डिपेंड करता है आपके मटेरियल के ऊपर, ठीक है। कैसे इसको ध्यान जान सकते हैं, क्योंकि आर बराबर होता है रो एल ओवर ए, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, इसको मैंने शायद स्लाइड में भी लगाया है, तो चलिए आइए मैं आपको दिखा देती हूँ। हाँ मैंने लगाया है, ठीक है। तो इसको यहाँ पे अच्छे से समझ लेंगे। क्या मैं बताना चाह रही हूँ कि there are four factors that influence the resistance, मतलब किसी चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले चार कारक होते हैं, जिसमें मोटाई होती है, लंबाई का, लंबाई और तापमान होता है। चौथा कारक उपयोग की जाने वाली सामग्री की चाल, चालकता, ठीक है। और रेजिस्टिविटी, ये बात हो गई किसकी, आपकी रेजिस्टेंस की। ऊपर वाली बात किसकी हो रही है, रेजिस्टेंस की। नीचे बात हो रही है किसकी, आपकी रेजिस्टिविटी की। कि resistivity is a material property of a conductor, depends only on the temperature of the conductor. मतलब एक मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है जो कि डिपेंड करती है किसकी, आपकी टेम्परेचर किसी भी जो कंडक्टर है, जो चालक है उसके तापमान पर, and not on the length और density of the material. Increasing the length increases the resistance body but not the resistivity. ठीक है, इस बात को आप याद रखेंगे। प्रतिरोधकता चालक का एक भौतिक गुण है, यह केवल कंडक्टर के तापमान पर निर्भर करता है। तो जो मैंने अभी आपको बताया था कि it depends upon the property of a material, वो क्यों बताया था? क्योंकि प्रॉपर्टी ऑफ अ मटेरियल जो है वो निर्भर करती है किस पे? टेम्परेचर पे। तो अगर आपको बोला जाए एक लाइन में आपको समझने के लिए कि जो रेजिस्टिविटी है वो किस पे निर्भर करती है, तो वो आप सिर्फ बोलेंगे कि वो सिर्फ तापमान पर निर्भर करती है। जो यहाँ पर मैंने आपको पिछले ही बताया था कि ये प्रॉपर्टी ऑफ अ मटीरियल पर डिपेंड करती है, तो ये प्रॉपर्टी ऑफ अ मटीरियल पे इसलिए बोला गया था क्योंकि प्रॉपर्टी ऑफ अ मटीरियल जो है वो डिपेंड करता है टेम्परेचर पे, इसलिए इन शॉर्ट बोल सकते हैं कि रेजिस्टिविटी पे डिपेंड करता है। पर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पॉइंट याद रखेंगे कि ये जो रेजिस्टिविटी है ये सिर्फ तापमान के ऊपर निर्भर करती है। ठीक है, चलिए इसको फिर देख लेते हैं। प्रतिरोधक, प्रतिरोधकता चालक का एक भौतिक गुण है, यह केवल कंडक्टर के तापमान पर निर्भर करता है, ना कि सामग्री की लंबाई या घनत्व पर। लंबाई बढ़ने से शरीर की प्रतिरोधकता क्षमता को तो बढ़ती है, लेकिन प्रतिरोधक क्षमता नहीं। ठीक है, इस बात को आप याद रखेंगे। चलिए अब हमने रेजिस्टेंस की बात कर ली, तो दो पॉइंट और इसमें आप ध्यान रखेंगे कि जो रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस हमेशा अमीटर के क्या है, सीरीज में लगता है, आपका श्रृंखलागत लगता है, पर रेजिस्टेंस हमेशा वोल्ट मीटर के क्या है, पैरेलल लगता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। रेजिस्टेंस अमीटर का काम क्या होता है, ये करंट को नापता है। वोल्ट मीटर का काम क्या होता है, ये वोल्टेज को या पोटेंशियल डिफरेंस को नापता है। ठीक है, इस बात को आप याद रखेंगे। अमीटर करंट को करता है, नापता है, और voltage, volt meter sorry potential difference को मेजर करता है बिटवीन टू पॉइंट्स। ठीक है, या इसको वोल्टेज भी बोलते हैं।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये क्लास टेंथ एनसीईआरटी का है, ये आपका ग्राफ का टॉपिक है, मोशन के ग्राफ्स। और अगर आपको मोशन के ग्राफ्स को अच्छे से समझना है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाएंगे, आप bpsc TRE, आपको क्या करना है, आपको bpsc TRE 3.0 के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें आपको ग्राफ का टॉपिक मिल जाएगा। उसमें मैंने 30 मिनट में सारे ग्राफ एक्सप्लेन करे हैं, प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि सीटेट में बार-बार आते हैं उसको मैंने सॉल्व करवाया है, तो क्वेश्चंस अच्छे आते हैं, तो जाकर जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ और थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ ग्राफ का कि आपको कितने तरह के ग्राफ्स पढ़ने होंगे, बता देती हूँ। चलिए, तो area under velocity time graph आपका क्या ग्राफ है, आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। इधर वेलोसिटी हो गया, इधर टाइम हो गया। ठीक, graph for a particle in a given time interval represent, आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ और वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपका क्या आता है, सीधी रेखा, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ आता है। ठीक है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपको क्या बताएगा, ये आपको बताएगा एक्सीलरेशन। ठीक, एक्सीलरेशन बताएगा मतलब त्वरण बताएगा। अब एक्सीलरेशन क्या हो जाता है, ये आपका डीवी अपॉन में dt होता है। पर अब जब जैसे ही dv अपॉन dt में आप इंटीग्रेशन लगा देंगे तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा,
यहाँ पर आपका हो जाएगा, जस्ट अ सेकेंड, हाँ आपका ये हो जाएगा ए इंटू डी टी, ये इंटीग्रेशन लग गया ट्वेल्थ वाला, ये इंटीग्रेशन लग गया डीवी। अब जैसे ही इंटीग्रेशन लग जाएगा तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ये कन्वर्ट हो जाता है डिस्प्लेसमेंट में। इस बात को आप याद रखेंगे। तो आपका आंसर आप एक्सेलरेशन अगर लगाएंगे तो गलत हो जाएगा, पर आपका उत्तर हो जाएगा क्या, डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, क्यों हुआ इस उत्तर ऐसा, क्योंकि जब डीवी और डीटी में आपने क्या लगा लिया, इंटीग्रेशन लगा लिया, जैसे ही आपने इंटीग्रेशन लगाया तो वो कन्वर्ट हो जा रहा है डीवी किसमें, डिस्प्लेसमेंट में। तो ये डीवी किसमें कन्वर्ट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट में, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा आपका डिस्प्लेसमेंट। आइए बाकी ग्राफ्स भी जल्दी से समझ लेते हैं। देखिए दो तरह के ग्राफ आपको पढ़ने पर होते हैं, एक तो आपका हो जाता है दूरी समय ग्राफ, दूरी समय ग्राफ, और दूसरा आपका हो जाता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। ठीक है, दूरी समय ग्राफ में आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है और वेलोसिटी टाइम ग्राफ मतलब वेग समय ग्राफ। ठीक है, इसकी जब वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप पूछते हैं, अगर आपसे इसका स्लोप पूछेंगे तो इसका स्लोप क्या हो जाता है, एक्सिलरेशन हो जाता है। ठीक है, त्वरण। और आपका इसमें आपका स्लोप अगर पूछा जाएगा तो इसमें आपका स्लोप आ जाता है स्पीड या आपकी वेलोसिटी। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं पहले सबसे पहले डिस्टेंस टाइम ग्राफ। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ में आपको तीन तरह के ग्राफ देखने हैं। जो आपका पहला क्या है, uniform, uniform motion, uniform motion का ग्राफ। तो यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ मतलब ये आपका समान चाल का ग्राफ हो गया। कैसी चाल है, समान चाल है। तो समान चाल मतलब कि आपका डिस्टेंस है इधर और टाइम है इधर, तो जितनी ज्यादा, जितना डिस्टेंस, जितना समय बढ़ेगा उतना ही डिस्टेंस बढ़ेगा। तो ये आपका ग्राफ कैसा आ जाता है, ये आपका ग्राफ कुछ इस तरीके का आ जाता है, स्ट्रेट लाइन। ठीक है, दूरी समय ग्राफ। ठीक, अब बात कर लेते हैं दूसरे तरह के ग्राफ की। दूसरा तरह का ग्राफ क्या है, जब आपका नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, मतलब अब आपकी असमान गति है, असमान गति, इसको नॉन यूनिफॉर्म मोशन भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये कैसा हो जाएगा, ये आपका ग्राफ कुछ इस तरीके का आएगा। कैसा, ऐसा, मतलब अब असमान गति है। जैसे कि आपका इसमें नॉन यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ कैसा होगा, अब स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, क्योंकि आपका समय बढ़ रहा है उसके हिसाब से डिस्टेंस। जैसे कि मान लीजिए पहले आपका क्या था, द-, दो मीटर की दूरी आपने तय करी, कितनी, दो मीटर की दूर-, दूरी आपने कितनी करी, अ, मान लीजिए एक मिनट में किया। ठीक है, फिर आप चार मीटर की दूरी कर रहे हैं दो मिनट में, फिर आप छह मीटर की दूरी कर रहे हैं कितनी, चार, तीन मिनट में। तो इसका मतलब आपका अंतराल क्या है, एक सा है, इधर, अ, टाइम का भी और इधर दूरी का भी। तो ये तो हो गया कैसा आपका यूनिफॉर्म मोशन, समान चाल। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कितना समान अब बात कर लेते हैं कितना नॉन यूनिफॉर्म में। नॉन यूनिफॉर्म में क्या हो गया, मान लीजिए दो मीटर आप चले एक मिनट में, ठीक है, फिर आप मान लीजिए छः मीटर चल दिए कितना तीन मिनट में, फिर आप मान लीजिए चल दीजिए सात मीटर चले आप चार मिनट में, तो ये क्या हो गया, ये आपका असमान गति का ग्राफ हो गया। तो ये कैसा आता है, ये आपका डी हो गया इधर और इधर टाइम हो गया, तो ये आपका कैसा ग्राफ आया, ये आपका नॉन यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ आपको देखने को मिला। अब तीसरे तरीके का ग्राफ देख लेते हैं हम। तीस, जस्ट सेकेंड, तीसरे तरह का ग्राफ हो जाएगा आपका। ये जब ग्राफ बनता है कुछ इस तरीके से, मतलब दूरी और समय, ये आपका ग्राफ आता है कुछ इस तरीके का। इस तरीके का ग्राफ मतलब कि अब आपका ऑब्जेक्ट जो है, जो आपका ऑब्जेक्ट है ये आपका स्थिर है, मतलब रेस्ट पोजीशन पे है, मतलब ये ऑब्जेक्ट अब रुका हुआ है। जैसे कि अब डिस्टेंस क्या है, फिक्स्ड है। मान लीजिए यहाँ पे 50 मीटर की दूरी पे रुक गए, अब 50 मीटर की दूरी पे रुक गए पर समय किसी के लिए नहीं रुका, समय तो क्या है गतिमान है, बढ़ता चला जा रहा है, पर 50 मीटर पे रुक के क्या है पकौड़े चाट खा रहे हैं, तो अब समय तो बढ़ता जा रहा है, मतलब जैसे पिकनिक से लौटे तो पिकनिक से लौट कर शाम तक आ जाना चाहिए था, पर क्या है एक, एक स्पॉट पर जाकर खड़े हो गए और वहां से हट ही नहीं रहे हैं, पर शाम हो चुकी है, हम घर तक नहीं आए, तो इसका मतलब क्या है अब ऑब्जेक्ट क्या है रेस्ट पे है। तो ये आपका दूरी समय ग्राफ के तीन तरीके हो गए। अब आइए देख लेते हैं वेलोसिटी समय ग्राफ, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है। तो यूनिफॉर्म मोशन रहेगा तो वापस से ऐसा स्ट्रेट लाइन हो जाएगा वेलोसिटी टाइम। इसको आपको और अच्छे से समझना है तो आप जाकर जरूर देख लीजिएगा उस मोशन वाले चैप्टर का ग्राफ, मैंने और अच्छे से एक्सप्लेन किया है। नॉन यूनिफॉर्म मोशन रहेगा तो वापस से इस तरीके का आ जाएगा, ठीक है। पर अब जब बात होती है यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपका जब इस तरीके से आता है, पैरेलल आता है, इसके वेलोसिटी टाइम की बात कर रही हूँ मैं, तो ये आपका बात हो जाएगा कांस्टेंट वेलोसिटी। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट रेस्ट पर नहीं है पर इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है। मतलब मान लीजिए ये 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा था, तो ये 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से 2 मिनट पे भी है, 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये बीस मिनट पे भी है, 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये 10 मीटर होना चाहिए, यहाँ पे 10 मीटर पे है, 10 मिनट पे है, फिर 20 मिनट पे है, फिर फिर आपका 30 मिनट पे है। मतलब आपका टाइम तो बढ़ता चला जा रहा है पर इसकी स्पीड क्या हो गई, अब कांस्टेंट हो गई। तो इस ये आपका ग्राफ कैसा आता है, कांस्टेंट वेलोसिटी का ग्राफ होता है। तो ये कुछ तरीके के ग्राफ्स थे जो मैंने एक्सप्लेन करे, और भी दो तीन तरीके के मोर मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्राफ्स हैं जो कि मैंने आपको उस वीडियो में बताया है, तो जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है रेजिस्टेंस को लेकर। तो ये जो आपका इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है, इस चैप्टर से लगभग पाँच से छह क्वेश्चन आए हैं, तो ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इलेक्ट्रिसिटी हो गया, मोशन हो गया चैप्टर, ये सब फोर्स हो गया चैप्टर, सब बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। अगर आप करना चाहें तो आप इसको करके ही जाइएगा, बहुत अच्छे से करके जाइएगा क्योंकि इनसे क्वेश्चन रिपीट होंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो आपका least resistance obtained by using, जब भी आपको लीस्ट रेजिस्टेंस की बात करी जाए, आपको कैसा रेजिस्टेंस निकालना है, लीस्ट रेजिस्टेंस निकालना है, तब आप क्या करेंगे, तब आप सीरीज में, सॉरी, तब आप पैरेलल में सारे रेजिस्टेंस को लगाएंगे। अगर आपको मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकालना है, क्या निकालना है, मैक्सिमम रेजिस्टेंस, तब आप क्या करेंगे, तब आप लगाएंगे सारे कॉम्बिनेशंस को सीरीज में। इस बात को आप याद रखेंगे, मैक्सिमम के लिए सीरीज और आपका मिनिमम के लिए आप लगाएंगे किस कैसे, पैरेलल में। ठीक है, चलिए आइए इसको क्वेश्चन को अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ नेक्स्ट स्लाइड में। तो आपको क्या 2, 4, 1 और 100 ओम दिया है, इसको आपको लीस्ट रेजिस्टेंस में लगाना है। चलिए देख लेते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले हम क्या लगाएंगे formula, one upon R P बराबर हो जाएगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four, क्योंकि चार रेजिस्टेंस हमें दिए हुए हैं, ये हमारा फॉर्मूला है। ठीक है, चलिए अब ये बराबर हो जाएगा किसके, one upon two plus one upon four plus one upon one plus one upon hundred. इसको आप सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है, plus zero point five, just second, हाँ ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव प्लस ये वन रहेगा, ये जीरो पॉइंट जीरो वन। इसको जब आप ऐड करेंगे तो वन अपॉन आर पी की वैल्यू आ गई कितनी, वन पॉइंट सेवन सिक्स। जब आप आर पी कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये वन से वैल्यू इसकी कम आएगी। ठीक है, तो इसके हिसाब से आइए देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा कि वन से वैल्यू इसकी कम आ रही है। ठीक है, अगर आपका इसमें आपको सीरीज वाला फॉर्मूला लगाना होता तो ये तो आपका पैरेलल का फॉर्मूला है। अगर आपको यहाँ पे सीरीज का फॉर्मूला लगाना होता, अगर ये मैक्सिमम पूछता होता तो आप लगा लेते आर, आर सीरीज बराबर हो जाता R one plus R two plus R three plus R four. ठीक है, आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा, बहुत इजी सा न्यूमेरिकल था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा केमिस्ट्री का स्टार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से हम केमिस्ट्री देखेंगे। तो यहाँ पे क्या है, the nucleus of atom is positive. परमाणु का नाभिक धनात्मक होता है क्यों? क्यों होता है धनात्मक? क्योंकि इसमें देखिए ये क्या है आपका एक एटम है, एटम के अंदर क्या है, ये न्यूक्लियस है। और न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज क्यों होता है? क्योंकि उसमें प्रोटॉन्स होते हैं, प्लस पर प्लस एक चीज और होती है न्यूक्लियस में, न्यूट्रॉन्स भी होते हैं। पर न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, न्यूट्रॉन्स आपके न्यूट्रल होते हैं। ठीक है, न्यूट्रॉन्स कैसे होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, इसीलिए सिर्फ प्रोटॉन्स की वजह से प्रोटॉन्स पॉजिटिव चार्ज होते हैं, इसलिए न्यूक्लियस क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। और इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव होते हैं और जो बाहर आपके रिवॉल्व करते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका due to the presence of electrons around it नहीं, due to the presence of neutrons नहीं, due to the presence of protons. तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी आपका जो है वो करेक्ट उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये इजी था और आपको अगर एटम, स्ट्रक्चर ऑफ एटम या एटम और मॉलिक्यूल, परमाणु का की संरचना आपका, अ, परमाणु और अणु, आपको इस चैप्टर को अच्छे से करना है तो आप वापस से जाएंगे बीपीएससी की bpsc tre 3.0 playlist में, उसमें आपको स्ट्रक्चर ऑफ एटम की आपको वीडियोस मिल जाएंगी। और नहीं आपको उसमें टाइम लग रहा है खोजने में तो आप क्या करेंगे, चैनल पर आप जाएंगे और आपको मिलेगी class ninth N C E R T, class ninth N C E R T की chemistry one shot one hour forty five minutes में मैंने केमिस्ट्री पूरी कंप्लीट कराई है अच्छे से, तो आप इस वीडियो को जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, आपके इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं, सर, सर जेम्स चैडविक थे, इन्होंने न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी करी थी, ठीक है, इस बात को भी याद रखिएगा। चलिए अगले स्लाइड पर चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, अभी डायरेक्ट क्वेश्चन आया है और ये डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो चीजें क्या है, आसान भी है, टफ भी हैं। तो अभी तक आपने स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चन देख के घबराए होंगे, पर उसके बाद के क्वेश्चंस क्या है, आपके टेंथ लेवल के स्तर के हैं, तो आपको घबराना नहीं है, क्वेश्चंस को देखते जाना है, ठीक है ना। चलिए, which of the following represent the voltage, तो आपको वोल्टेज का सिंपल क्या है, वोल्टेज का फॉर्मूला पूछा है। तो वोल्टेज का क्या फॉर्मूला हो जाता है, वोल्टेज क्या हो जाएगा आपका, voltage is equals to work done upon में चार्ज, ठीक है। वोल्टेज क्या होता है, वर्क डन अपॉन में चार्ज। इसको मैं रब कर देती हूँ कि मैं आपको ऐसा करूं जिससे कि आपको लिखा हुआ मिल जाए। तो वोल्टेज क्या हो जाता है, वर्क डन अपॉन में चार्ज। आपको स्लो लग रहा होगा तो आप टू एक्स पर देख लीजिएगा, पर पूरा वीडियो देखिएगा, आपको काम करेगा, मदद करेगा, ठीक है। और ऐसे ही हमने एक फॉर्मूला देखा था, क्यू क्या हो जाता है, Q equals to I T, quit से मैंने याद करवाया था, जिन्होंने मेरे सेशंस देखे होंगे। तो अब क्या हो जाएगा, यहाँ पर Q की जगह हम क्या कर लेंगे, इसको ऐसे भी तो लिख सकती हूँ मैं, voltage is equals to work upon में charge, W V equals to W upon Q, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, Q की जगह हम, अगर मैं ये Q की वैल्यू की जगह इसको पुट कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा V is equals to W upon I T हो जाएगा, होगा कि नहीं हो जाएगा। अब इसको मैं अगर सॉल्व करूं, इसको प्रॉपरली अगर मैं लिखूं, सॉल्व क्या करूं, लिखूं, तो ये हो जाएगा वोल्टेज बराबर हो जाएगा किसके, वर्क डन अपॉन में करंट इनटू में टाइम, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन देखते हैं कौन सा ऐसा है कि वर्क, ये वोल्टेज किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वर्क डन अपॉन में करंट इनटू टाइम, मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। समझ आया क्या किया मैंने, वोल्टेज का फॉर्मूला लगाया। वोल्टेज क्या होता है, वर्क डन अपॉन में चार्ज होता है, और चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, Q equals to I T होता है। Q equals to I T की I T की वैल्यू इसमें पुट कर दी और वर्क डन ये रिलेशन आ गया जो कि हमें क्वेश्चन में पूछा था। देखो क्वेश्चन आसान है, पर इसको दो फॉर्मूलेस को क्लब करके एक फॉर्मूला बनाया है, इसलिए अगर दोनों फॉर्मूले याद होंगे तभी इस क्वेश्चन को कर पाओगे सॉल्व, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। तो ये मैंने इधर ही सॉल्व कर लिया है, ये ब्लैंक पेज रहने दो। चलिए अब क्या है, एज द वेवलेंथ इंक्रीजेस, अब ये क्वेश्चन आपका लाइट का चैप्टर का वापस से आया है।
इसको हमने बहुत बार सॉल्व किया है, पर हमने ल्यूमिनोसिटी कभी नहीं सॉल्व करी थी, है ना, नहीं करी थी। तो आज हम ल्यूमिनोसिटी का भी कंसेप्ट देख लेंगे। बाकी तो हमने बहुत कुछ देखा है कि वेवलेंथ में क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है, वेवलेंथ हमने देखी है हमेशा, फिर फ्रीक्वेंसी देखी है कि फ्रीक्वेंसी पे क्या फ़र्क पड़ता है, तो ये सब हम देखते हुए आए हैं। आज हम क्या देखेंगे, आज हम ल्यूमिनोसिटी को अच्छे से समझेंगे कि लाइट जब हमारी वाइट लाइट एंटर करती है प्रिज्म में और जब वो डिस्पर्स होती है सात कलर्स में, तो उसमें ल्यूमिनोसिटी का क्या रिलेशन है, क्या ल्यूमिनोसिटी से बात क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन तो इलेवेंथ लेवल का है, पर आप यहाँ पे समझ जाएंगे तो आपको टेंथ लेवल से भी आसान लेवल लगेगा, ठीक है। चलिए आइए देख लेते हैं इसको, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, as the wavelength increases from violet to red, जैसे ही वेवलेंथ क्या है इंक्रीज होती है वॉयलेट से रेड में, तो ल्यूमिनोसिटी पे क्या फर्क पड़ता है। यदि तरंग दैर्ध्य बैंगनी से लाल रंग की तरफ बढ़ाया जाए तो चमक, चमक क्या होगा, इसका उत्तर देख करने से पहले पहले हम इसको समझ लेते हैं कि क्या होता है, ठीक है ना। चलिए आप यहाँ पे पहला ग्राफ देख सकते होंगे कि आपको ल्यूमिनोसिटी दिख रहा है और वेवलेंथ दिख रहा है। जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि ल्यूमिनोसिटी पहले क्या है, पहले बढ़ रही है और फिर क्या हो गई, फिर घट रही है। इसका मतलब कि जब आपका विबग्योर में क्या होता है, वी आपका नीचे होता है, आर आपका ऊपर होता है, तो वी से आर की तरफ जा रहे हैं आप, तो आपका मैक्सिमम वेवलेंथ किसका हो जाएगा। आप सबसे पहले ये देखेंगे कि आपकी वेवलेंथ मैक्सिमम किसकी होती है, वेवलेंथ मैक्सिमम होती है आपकी, मैक्सिमम होगी आपकी किसकी, रेड लाइट की मैक्सिमम होगी क्या, वेवलेंथ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये 700 पे यहाँ पे रेड लाइट हो गई और यहाँ पे क्या हो गया, वॉयलेट लाइट हो गई। तो पहले क्या है, बढ़ रही है और फिर क्या है, घट रही है। इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। साथ ही साथ आपको क्या याद रखना है, दो तीन चीजें और याद रखनी है। आइए मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखिए सबसे पहले आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम देख लेते हैं, इससे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये आपको जानना जरूरी है। आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में आपको यहाँ पे रेडियो वेव्स दिख रही होंगी और यहाँ पे आपको गामा रेज दिख रही होंगी। तो आपकी इसको वेवलेंथ देखना है, तो वेवलेंथ गामा रेज की क्या होती है, ten to power minus twelve है और रेडियो वेव्स की टेन टू पावर थ्री है, मतलब टेन ऐसा, ठीक है, थ्री है जीरोस, मतलब एक हजार नैनोमीटर। तो आप खुद सोच सकते हैं कि वेवलेंथ गामा रेज की कितनी कम होती है पर रेडियो वेव्स की कितनी ज़्यादा होती है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा तो हो गई आपकी किसकी, गामा रेज की, फिर आपकी एक्स रेज की, फिर अल्ट्रावायलेट रेज, फिर विजिबल लाइट, फिर इंफ्रारेड, फिर माइक्रोवेव्स और फिर रेडियो वेव्स। तो ये आपको लाइन, ये आपको सीरीज याद होनी चाहिए। साथ ही साथ इसमें आपको विजिबल स्पेक्ट्रम देखना चाहिए और विजिबल स्पेक्ट्रम क्या होता है, 400 से 700 नैनोमीटर के बीच में इसकी वेवलेंथ होती है, ठीक है। और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा किसकी होगी इसमें, रेड लाइट की, और मिनिमम किसकी हो जाएगी आपकी वॉयलेट लाइट की। इस बात को आपको याद रखना है। दूसरी बात, आपकी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जस्ट ऑपोजिट हो जाती है। फ्रीक्वेंसी रेड लाइट की क्या हो जाएगी, मिनिमम होगी, और वॉयलेट लाइट की आपकी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम होगी। ये पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो इसको तो हम इसका फिर आंसर भी देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा कि as the wavelength is increase from violet to red the luminosity, जैसे ही वेवलेंथ क्या है बढ़ती है, the increase from violet to red the luminosity first increases then क्या हो जाएगा डिक्रीजेस। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। If the light moving in a straight line bends by a small but a fixed angle, it may cause, uh, it may be a case of. यदि प्रकाश एक सीधी रेखा में चलते चलते एक लघु किंतु स्थिर कोण से मुड़ जाता है, मतलब क्या है, अगर एक प्रकाश ऐसे जा रहा है और क्या हो गया यहाँ से ये बाउंस हो जा रहा है, मतलब, मतलब इसका मतलब यहाँ पे क्या है कोई मिरर लगा हुआ है, ठीक है, ये प्रकाश सीधा गया और बाउंस हो गया, तो इसका मतलब कोण से बाउंस हो जा रहा है, तो ये कौन सी प्रक्रिया हो जाती है, ये आपकी हो जाती है रिफ्लेक्शन की प्रक्रिया। ठीक है, तो इसमें क्या है परावर्तन हो जा रहा है। ठीक, अब जब परावर्तन हो जा रहा है तो आपकी स्टेटमेंट किसको बता रही है कि आपकी परावर्तन की स्टेटमेंट है। अब परावर्तन तो यहाँ पे कहीं भी नहीं है, तो इसका मतलब इसका उत्तर हो जाएगा क्या, नन ऑफ these. अब आइए इसके सारे चीजों को हम समझ लेते हैं, जो बाकी सारे इसमें वर्ड्स दिए थे ना, डिफ्रैक्शन, डिस्पर्जन और इंटरफेरेंस, इसको समझ लेते हैं। ठीक, तो सबसे पहला आपका क्या हो गया, सबसे पहला आपका है क्या, डिस्पर्जन। डिस्पर्जन क्या होता है, डिस्पर्जन सबको पता है कि व्हाइट लाइट गई यहाँ से और सात रंगों में क्या है डिस्पर्स हो गई। ये क्या क्यों होती है डिस्पर्स, क्योंकि इसमें मीडियम का बदल बदलाव होता है, इसमें क्या है चेंज इन मीडियम होता है। ठीक है, फ्रॉम रेयरर टू हो जाएगा क्या डेंसर मीडियम। रेयरर क्या थी, एयर थी, और डेंसर क्या है आपका ग्लास का स्लैब है। तो रेयरर से जब भी डेंसर की तरफ जाएगी तो हमेशा जो लाइट है वो बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल हो जाएगी। जैसे मैं अगर आपको एक ग्लास स्लैब पे बताऊं तो मेरे पास एक ये ग्लास स्लैब है, यहाँ पर लाइट आई और ये क्या है एयर है ऊपर, मतलब रेयरर मीडियम है, और ये ग्लास क्या है, ये आपका डेंसर मीडियम है। तो जैसे ही लाइट यहाँ पे आएगी थोड़ी सी बेंड हो जाएगी और फिर क्या है फिर बाहर बेंड हो जाएगी। मतलब जब ये इधर अंदर की तरफ बेंड हो रही है तो टुवर्ड्स द नॉर्मल है, और जब ये बाहर की तरफ बेंड हो रही है तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी, आपने बहुत बार पढ़ी होगी। अब बात कर लेते हैं क्या डिफ्रैक्शन की। तो डिफ्रैक्शन क्या होता है, diffraction of a light is defined as bending of light. ये क्या है, एक बेंडिंग ऑफ अ लाइट है around the corner such that it spread out and illuminates areas where a shadow is expected. आप देख सकते हैं व्हाइट लाइट गई यहाँ से और क्या हुई, ये ऐसे डिफ्रैक्शन हो गया इसमें इस तरीके से। ठीक है, इस तरह से डिफ्रैक्शन हो गया। तो जब इस तरीके से प्रक्रिया में डिफ्रैक्शन होता है, इस तरह से व्हाइट लाइट जाती है और स्प्लिट हो जाती है, तो उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, डिफ्रैक्शन की प्रक्रिया बोलते हैं। प्रकाश के विवर्तन को कोने के चारों ओर प्रकाश के झुकने के रूप में परिभाषित किया जाता है ताकि वह फैल जाए और उन क्षेत्रों को रोशन कर दे जहां छाया की उम्मीद होती है। ठीक है, जहां छाया की उम्मीद होती है वहां पर ये डिफ्रैक्शन की प्रक्रिया हो जाती है। अब देख लेते हैं क्या ये साथ में आपका रिफ्रैक्शन भी आपका क्या हो गया, रिफ्रैक्शन भी डिस्पर्जन की तरह ही होता है, ठीक है। अब लास्ट वाला क्या है, इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस क्या होता है, आप यहाँ देख रहे हैं, इंटरफेरेंस इज द फिनोमिना, इसको मैं रब कर देती हूँ पहले पूरा। Interference is the phenomena in which two wave superimpose to form the resultant wave. अब आप देख सकते हैं एक ये वेव है, ठीक है, ये वेव एक इधर से जा रही है, एक इधर से जा रही है, ठीक। ये क्या है, इसकी ये द-, ध-, पूरी ऐसी तरंगे हैं। अब ये क्या है, ये क्या हो जा रही है, एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज हो जा रही है, मतलब मिक्स हो जा रही है, ठीक है ना। ये इधर से गई, ये इधर से गई, पर क्या है, ये एक दूसरे पे सुपर इम्पोज हो जा रही है और सुप-, तो रिजल्टेंट वेव क्या हो रही है, लोअर, हायर और सेम एम्पलीट्यूड। या तो लोअर होगी या हायर होगी या उस सेम एम्पलीट्यूड की होगी। मतलब हस्तक्षेप वह घटना है जिसमें दो तरंगे एक दूसरे के ऊपर आ, आकर निम्न उच्च या समान आयाम की परिणामी तरंग बन जाती हैं, परिणामी प-, तरंग, अ, तरंग बन जाती है, ठीक है। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब इन फ्यूचर आपसे डेफिनेशंस पूछी जाएंगी तो आप समझ जाएंगे। इसमें क्या था, फिर से मैं बता देती हूँ कि दो तरंगे हैं और दो तरंगे एक दूसरे में सुपर इम्पोज हो गई, एक दूसरे पर आ गई और उसकी वजह से क्या है, आपका एम्पलीट्यूड कम हो जाता है या ज़्यादा हो जाता है या बराबर होता है, ठीक है। डिफ्रैक्शन वहां पर होता है जहाँ छाया पाई जाती है और डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट जहाँ पे बेंडिंग हो रही है लाइट की around the corner such that it spreads out and illuminates the area, मतलब उस जगह पे होती है पहले जहाँ पर छाया पाई जाती है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इससे क्या होता है कि हर एक उस छाया वाली जगह को भी ये रोशन, रोशन कर देती है, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्या है, तो इसका उत्तर आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट स्लाइड है हमारी कि two bullets are fired simultaneously, two bullets are fired simultaneously horizontally and with the different speeds from the same place, which bullet will hit the ground first. दो गोलियां एक साथ एक ही स्थान से किंतु अलग-अलग गति से क्षैतिज दिया जा, दिशा में दागी जाती हैं, कौन सी गोली मैदान को पहले भेदेगी। देखिए इसमें क्या होता है, अब आपसे एक, अ, बहुत अच्छी सी इसमें एक लाइन लिखी हुई है, अगर आपने ध्यान से देखी हो। ये आपका क्वेश्चन जो है ना, ये आपका ट्वेल्थ लेवल का है। फिर से, फिर से मतलब फिजिक्स का लेवल जो है उन्होंने बहुत अप करके पूछा है। तो दो बुलेट्स को एक साथ दागा और हॉरिजॉन्टली दागा। हॉरिजॉन्टली दागने से ये जो वर्ड यहाँ पे हॉरिजॉन्टली लिख दिया, इससे ये समझ में आ गया कि दोनों जो बुलेट्स हैं जिसको निकाला, बुलेट्स जो निकल, निकल रही हैं वो एक ही लेवल से निकल रही हैं, मतलब एक ही हाइट से निकल रही है, एक ही ऊंचाई से निकल रही है। जब दोनों बुलेट्स एक ही ऊंचाई से निकल रही है तो इसका मतलब कि उनका जो, अ, और साथ साथ क्या है, ऊंचाई के साथ साथ क्या है, वो हॉरिजॉन्टली मतलब इस तरीके से इस, इस दिशा में निकल रही है, ठीक है। और सेम हाइट होने की वजह से, सेम हाइट होने की वजह से चाहे उनकी स्पीड कोई भी हो, उसमें क्या है वो नीचे गिरेंगी एक ही स्पीड से, मतलब बोथ will reach simultaneously. क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि वो एक ही हाइट से निकल रही हैं और एक ही समय पर निकल रही हैं, ठीक है। तो इस कारण से क्या हो गया, वो दोनों एक साथ हिट करेंगी, मतलब दोनों नीचे गिरेंगी एक साथ। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि if the speed and the radius of a body moving in a circular path are doubled then the magnitude of centripetal acceleration will be. क्या बोला, यदि वृत्ताकार गति करते किसी पिंड की चाल एक त्रिज्या दोनों को दुगना कर दें तो अभिकेंद्रीय त्वरण का परिणाम, परिमाण क्या होगा। ठीक है, आपसे ये पूछा है। चलिए आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन भी अच्छा सॉल्व करने की जगह ही नहीं है, मैं आपको यहीं पे सॉल्व करके दिखाती हूँ इसको। ये भी क्वेश्चन आपका इलेवन ट्वेल्थ लेवल का ही है। तो इसमें क्या बोला गया, दो तीन पॉइंट्स बोले गए, आइए इसको नोट कर लेते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन में पूछा गया है, अगर आपको आता है फिजिक्स इलेवन ट्वेल्थ का तो आप जो क्वेश्चन में पूछा है उसको नोट कर लीजिए, जैसे आप न्यूमेरिकल्स में करते हैं। ठीक है, तो आर क्या देके रखिए, आर क्या हो रहा है, if the speed and the radius of a body moving in a circular path are double, मतलब रेडियस को भी क्या कर दिया, टू आर कर दिया, और वेलोसिटी को भी क्या कर दिया, स्पीड मतलब वेलोसिटी, इसको भी क्या कर दिया, टू we कर दिया। अब क्या पूछ रहा है, then the magnitude of centripetal acceleration. आपसे क्या पूछा है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन पे क्या प्रभाव चले पड़ेगा, आइए देख लेते हैं। तो अब इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, जस्ट अ सेकेंड, हाँ सेंट्रीपिटल फोर्स आपका सेंट्री सीपी मैंने लिख दिया, सीएफ लिख दिया, सेंट्रीपिटल फोर्स क्या हो जाएगा, एम वी स्क्वायर अपॉन में आर। ठीक है, एम वी स्क्वायर में अपॉन में आर। अब क्या है, एफ डैश अगर मैं देखूं तो एफ डैश क्या हो जाएगा, यहाँ पे एफ डैश हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, एम, और आपका क्या हो गया, वी क्या है, टू we हो गया, टू we का स्क्वायर अपॉन में आर क्या हो गया, आर, आर भी क्या है, टू आर हो गया। ठीक है, अब इसको अगर मैं एफ डैश की वैल्यू लिखूंगी तो क्या हो जाएगा, एफ डैश बराबर हो जाएगा किसके, four M V square upon में टू आर होगा, क्योंकि टू we square है तो ये फोर एम वी स्क्वायर हो जाएगा, और टू से क्या हो गया, टू टू फोर हो गया। तो एफ डैश की वैल्यू क्या आ गई, F dash is equals to two M V square upon में आर। ठीक है, इतना आ गया, इतना आपको समझ में आया यहाँ तक। एफ डैश की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई। अगर मैं देखूं फर्स्ट रिलेशन को, ये मैं जो मैंने लिखा था सी एफ जो स्टार्टिंग में लिखा था, ये क्या है, एम वी स्क्वायर अपॉन में आर। तो क्या मैं इसकी जगह एम वी स्क्वायर अपॉन में आर की जगह इसको यहाँ पे पुट कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। तो इसका सोल्यूशन आगे अब आपको यहाँ मिलेगा। ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा, एफ डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसको मार्कर में बदल देती हूँ, डार्क कर देती हूँ। एफ डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ डैश की वैल्यू हो जाएगी टू और सी एफ, मतलब एफ डैश क्या हो जाएगा, एफ डैश बराबर हो जाएगा सेंट्रीपिटल फोर्स के। ठीक है, तो इस, इसके हिसाब से आपका क्या हो जाएगा, मतलब डबल्ड। अब आपका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, इट विल बी डबल्ड। तो आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा। डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड था, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला लगा। सेंट्रीपिटल फोर्स से बहुत क्वेश्चंस आए हैं, एम वी स्क्वायर अपॉन में आर इसका फॉर्मूला होता है, और आपको सिर्फ इसमें जो दो दुगने दुगने जो कहा था तो अपने वेलोसिटी और रेडियस दोनों का दुगना कर दिया, और आपने क्या किया, इस टू एम, ये एम वी स्क्वायर अपॉन में आर की जगह आपने सी एफ लिख दिया और आपका ये रिलेशन आ गया और यही रिलेशन का आपको इसमें पूछा था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अब ये केमिस्ट्री के बहुत आसान से क्वेश्चन स्टार्ट हुए हैं, इसलिए घबराइए नहीं, चीजें जो है उसको तो फेस करनी ही करनी है, पर ये भी है कि अच्छे से करनी है। तो अब इस वाले क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन को करने से पहले ना हम लोग देख लेते हैं चल के पहले सारी तरह की रिएक्शंस, क्योंकि आपको इसमें क्या पूछा गया, इसमें डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पूछा है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मतलब विस्थापन रिएक्शन। तो कुछ तरीकों की रिएक्शंस हैं जो कि आपको जाननी जरूरी है, जैसे कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, ए प्लस बी और क्या बन गया आपका, जैसे अगर मैं बोलूँ H two plus O two और ये क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। कैसे हो गया, कंबाइन हो गई रिएक्शन। अब डिकम्पोजिशन रिएक्शन, अगर एच टू ओ का इलेक्ट्रोलिसिस करा देंगे तो H two plus O two बन जाएगा। इसको मैं प्रॉपर अभी आपको नहीं बता रही हूँ कि कहाँ कौन सा एच प्लस आयन हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। इसमें चलिए, इसमें आप डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं H two plus O two, ये हो जाएगा एच टू ओ। और आपके डिकम्पोजिशन रिएक्शन में एन ए सी एल दिया ही हुआ है, एन ए सी एल मतलब टूट रहा है किसमें, एन ए प्लस और सी एल माइनस आयंस में, ठीक है। कंबशन रिएक्शन जैसी बात आएगी मतलब ऑक्सीजन की बात हुई, तो किसी भी रिएक्शन में जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होगी तो वो कंबशन रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में क्या एच सी एल और एन ओ एच का न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है और सॉल्ट और वाटर बन रहा है। फिर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में आप इसको देखिए एरो को, डिस्प्लेसमेंट में क्या है, विस्थापन हो रहा है। अगर मैं ए एक्स को, को वाई बी के साथ रिएक्शन कराऊंगी तो ये हो जाएगा बी एक्स और ए रह जाएगा, या अगर डबल डिस्प्लेसमेंट है तो A X plus B Y और ये क्या बन जाएगा, A, A Y plus B X. क्या हो गया, इस, इसका ये इसके साथ आ गया और ये इसके साथ चला गया, ठीक है। तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ये आपने बहुत बार पढ़ी है, ठीक। चलिए इसको देख लेते हैं। अब ये वाली कौन सी रिएक्शन है, which of the following reaction displace the displacement reaction, कौन सी इसमें से विस्थापन रिएक्शन है, तो आप डायरेक्टली आप समझ सकते हैं कि इसमें से कौन सी विस्थापन रिएक्शन होगी, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि Na और H2O में Na ये O जो चला गया, OH चला गया Na के पास और H2 रह गया, तो ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। पहली वाली रिएक्शन क्या है, ये आपकी डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक है, विघटन रिएक्शन इसको बोलेंगे, विघटन रिएक्शन। ये कौन सी रिएक्शन है, विघटन रिएक्शन है। H two plus O two ये कैसी है आपकी सिंथेसिस रिएक्शन, या आपकी ये कैसी है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, या आपकी क्या है संयोजन रिएक्शन, ठीक। सारी रिएक्शन अब आपको क्लियर हो गई होंगी। चलिए 126 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन ना बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, और इसलिए मैंने इस बेंजीन की रिएक्शंस जितनी पॉसिबल हो सकती है मैंने इस स्लाइड में लगा दी हैं, जिससे हो सके हो जाए। मान लीजिए आपको बेंजीन रिंग से क्वेश्चन अगली बार आपको कोई और दे दे, मतलब बेंजीन की रिएक्शन मान लीजिए एच टू एस ओ फोर के साथ दे दे, बेंजीन की रिएक्शन अगर आपकी किसी एच सी एल के साथ दे दे तो आपका क्या बनेगा। तो वो सारी मैंने रिएक्शंस इसमें मैंने लिख दी हैं, नोट कर दी हैं, पीडीएफ में आपको दे दूंगी, बार बार मैं बोल रही हूँ। और टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको इस चैनल के माध्यम से बहुत हेल्प मिलेगी। चलिए देख लेते हैं बेंजीन की रिएक्शन।
तो जब बेंजीन रिएक्ट करेगा किसके साथ, क्लोरीन के साथ, ठीक है, देख लीजिए बेंजीन की रिंग है मेरे पास ये, और बेंजीन की रिंग ये किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, क्लोरीन के साथ। अब देखिए ऊपर जो लिखा है, ऊपर क्या है, सनलाइट की प्रेजेंस में, तो क्या बना लेगा यहाँ पे आपको बेंजीन हेक्साक्लोराइड, या फिर इसका दूसरा नाम क्या हो जाता है, गैमेक्सिन, ठीक है, बेंजीन हेक्साक्लोराइड या गैमेक्सिन फॉर्म करेगा। अब ये आपका इसमें हो गया बेंजीन हेक्साक्लोराइड, पर इसमें कुछ रिएक्शंस हैं जो मैंने यहाँ पे इंक्लूड करी है स्लाइड में कि बेंजीन जब रिएक्ट कर रहा है, ये बेंजीन रिंग है, बेंजीन जब रिएक्ट कर रहा है एच एन ओ थ्री के साथ, क्या बना रहा है, नाइट्रोबेंजीन बना रहा है। बेंजीन जब बी आर टू के साथ रिएक्ट कर रहा है तो ब्रोमोबेंजीन बना रहा है। बेंजीन जब सी एल टू के साथ रिलीज कर, कर रहा है और पर क्या है, F E C L two भी है साथ में, तब क्या है, क्लोरोबेंजीन बना रहा है, ठीक है। ये याद रखेंगे, हमारी जो रिएक्शन पूछी गई थी वो सनलाइट की प्रेजेंस में पूछी गई थी, ठीक है। और बेंजीन जब H C L, H O C L के प्रेजेंस में बना रहा है तो क्लोरोबेंजीन बना रहा है, ठीक है। फिर कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ जब रिएक्शन हो रही है तो बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन रहा है। फिर बेंजीन की जब A L C L three के साथ रिएक्शन बन रही है तो एथाइल बेंजीन बन रहा है, ठीक है। इस तरह से आपको ये रिएक्शंस को याद रखना है। चलिए अगली स्लाइड पे चलती हूँ। अब यहाँ पे देखिए दो रिएक्शन आपको दिख रही होंगी जो कि कैसी है, क्लोरिनेशन है। क्लोरिनेशन मतलब बेंजीन की रिएक्शन किसकी, क्लोरीन के साथ हुई, जो कि आपके क्वेश्चन में पूछा था। पर यहाँ पे अगर एच म्यू दिया होता, मतलब सनलाइट दी होती, तो, तो आपका आंसर हो जाता बेंजीन हेक्साक्लोराइड। पर यहाँ पर क्या दिया है आपको, एनहाइड्रस A L C L three दिया है और ये आपको टेम्परेचर दिया है, उससे कोई मतलब नहीं है। एनहाइड्रस A L C L three के साथ जब क्लोरीन की रिएक्शन हो रही है बेंजीन के साथ तो आपको क्लोरोबेंजीन बन रहा है। तो इन दो रिएक्शंस को सेपरेट आउट करके समझिएगा और याद करिएगा, ठीक है। जब ब्रोमीन की रिएक्शन बी आर टू के साथ हो रही है और एनहाइड्रस F E B R three है तो ब्रोमोबेंजीन बन रहा है, ठीक है। तो ये रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है क्लोरीन की रिएक्शन आपसे सनलाइट वाली पूछी गई हो, नेक्स्ट टाइम A L C L three वाली पूछा जाए, या ब्रोमीन की रिएक्शन आपकी F E B R three के साथ बेंजीन की पूछ ली जाए, तो ये आप इसको याद कर लीजिएगा जरूर से। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। वही सेम चीजें यहाँ पर भी है, थोड़ी सी और आपको साफ ढंग से दिख रही होगी कि बेंजीन की रिएक्शन आपकी H two S O four के साथ बन रही है तो क्या बन रहा है। फिर बेंजीन की रिएक्शन कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ बन रही है तो नाइट्रोबेंजीन बन रहा है। जब आपकी इथाइल क्लोराइड के साथ बन रही है तो एसिटोफिनोन बन रहा है। जब बी आर टू के साथ बन रही है तो ब्रोमोबेंजीन बन रहा है। तो एक बार इस पर सरसरी निगाह डाल लीजिएगा, जिससे अगर किसी क्वेश्चन आए तो आप कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Why does carbon form compounds mainly through covalent bonding? क्यों मुख्य रूप से कार्बन सहसंयोजक बंधन द्वारा यौगिक बनाता है, तो क्यों ऐसा बनाता है, तो आइए इसको देख लेते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि कार्बन के पास क्या होते हैं, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है ना। कार्बन के आउटरमोस्ट सेल में चार चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं बाहर में। तो कार्बन का क्या हो गया, सी, कार्बन का एटॉमिक नंबर हो गया 6, तो 2 और 4, और इसको कंप्लीट, ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए 4 चाहिए होते हैं, तो ये 4 दे भी सकता है और 4 ले भी सकता है, ठीक है। तो इसमें 4 इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस कैपेसिटी क्या होती है, 8 इलेक्ट्रॉन्स की होती है, पर इसके पास 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। Can share 4 electrons with other atoms to form the covalent bond, और ये कौन सी बॉन्डिंग करता है, कोवेलेंट बॉन्डिंग ये करता है, ठीक है। चलिए, तो अब इसके हिसाब से क्या हो जाएगा कि, अ, why does the carbon form compounds mainly through covalent bonding, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा कि there are 4 electrons in the outermost orbit, ये बात सही है। फिर it requires large amount of energy to form C four plus ions, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। फिर it shares its valence electrons to complete its octet, ये बात भी ठीक है। तो इसके हिसाब से इसका यहाँ उत्तर हो जाएगा more than one of the above, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं मार्क कर देती हूँ, more than one of the above इसका आंसर। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर एलोट्रोप्स ऑफ कार्बन भी पढ़ा देती हूँ, ठीक है। तो एलोट्रोप्स ऑफ कार्बन क्या होता है, एलोट्रोप्स एक फिनोमिना है, the phenomena by which an element can exist in more than one, one physical state. मतलब एक से ज्यादा फिजिकल स्टेट में अगर कोई, अ, एलिमेंट रह पा रहा है तो वो क्या है, उसकी एलोट्रोपी प्रॉपर्टी है। और इसको हिंदी में भी लिखा है तो चिंता मत करिएगा। Carbon due to its capability of having variable oxidation state और coordination numbers make carbon one of the few elements to have multiple number of allotropic form. Carbon ability to catenate, अब कार्बन की क्या है, कैटिनेशन की एबिलिटी भी होती है, सब पॉइंट्स हैं कार्बन के अच्छे अच्छे, ठीक है। और जो कि, अ, it leads to formation of various, various allotropes of carbon. Carbon अपनी एलोट्रोपिक क्यों बनाता है, क्योंकि उसके पास बहुत सारी कैटिनेशन की प्रॉपर्टीज होती है, क्योंकि it has a ability to catenate, उसके पास कैटिनेशन की प्रॉपर्टी होती है। जैसे डायमंड इसका पहला एलोट्रोप है, it is extremely hard. Diamond क्या होता है, बहुत ज्यादा हार्ड होता है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है, with carbon atoms arrange in tetrahedral lattice. अब ये वेरी इंपॉर्टेंट टर्म है कि कार्बन में जो, अ, कार्बन के एटम्स डायमंड में प्रेजेंट होते हैं वो किस तरह से होते हैं, तो वो टेट्राहेड्रल शेप में होते हैं। This allotrope of carbon is poor electrical conductor and an excellent thermal conductor, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। फिर ग्रेफाइट का आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा था कि डायमंड का क्या पूछा था कि डायमंड का, अ, सॉरी ग्रेफाइट का कि आपके पेंसिल में क्या प्रेजेंट होता है, तो वो ग्रेफाइट होता है, ठीक है। फिर साथ साथ it consist of two dimensional hexagonal layers और sheet of carbon atoms. Each carbon atom in graphite crystal is linked with 3 close neighbour carbon atom by covalent bond, ठीक है। Form a flat sheet of two-dimensional hexagon rings. The various layers are held together by a weak van der Waals forces. ये very important है, बहुत बार वनडे एग्जाम से पूछा गया है कि किस तरीके का फोर्स आपको पा-, देखने को मिलता है ग्रेफाइट के कार्बन एटम्स में, तो आपको बताना है वीक वैन डर वाल्स फोर्सेस होता है। Due to the presence of free electrons graphite crystals are good conductor of electricity. The density of graphite is much lower than that of diamond, ठीक है। ये कहाँ यूज होता है, पेंसिल लेड में, ल्यूब्रिकेंट में, electrodes of for a dry cell में, ठीक। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है सेम चीज हिंदी में लिखा है, वह घटना जिसके द्वारा कोई तत्व एक से अधिक भौतिक अवस्थाओं में मौजूद हो सकता है इलेक्ट्रॉपिक कहलाती है। कार्बन परिवर्तनशील ऑक्स-, ऑक्सीकरण अवस्थाओं या समान, अ, समन्वय संख्या रखने की अपनी क्षमता के कारण कार्बन को उन कुछ तत्वों में से एक बनाता है जिनमें कई संख्या में इलेक्ट्रॉन एलोट्रोप रूप इनके एलोट्रोप रूप होते हैं। कार्बन की श्रृंखलाबद्ध करने की क्षमता एक अन्य योगदान कारक है। इस प्रकार यह कार्बन के विभिन्न अनुप्रयोगों को निर्माण करने की ओर ले जाता है। ठीक है, इसमें हीरे के बारे में आप पढ़ लेंगे कि हीरा क्या है। हीरा अत्यंत कठोर होता है, पारदर्शी होता है, जिसमें कार्बन परमाणु टेट्राहेड्रल जाली में व्यवस्थित होते हैं। फिर सब पॉइंट्स है। फिर ग्रेफाइट का है कि इनमें कार्बन परमाणुओं की दो आयामी हाइड्रो हेक्सागोनल परतें या शीट होती हैं। फिर ये सब आप इसमें पढ़ देख लेंगे एक बार कि ये मुक्त रूप से होता है। फिर पेंसिल लेड में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। फिर इसमें सूक्ष्म सेल और ये कहाँ ड्राई सेल में इसका यूज होता है, ये सब आप इसके पॉइंट्स देख लेंगे। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है फुलरेन्स। तो फुलरेन्स हमारा थर्ड फॉर्म ऑफ एलोट्रोप होता है कार्बन का। The first one to be identified was six three C sixty Buckminster fullerene which has a carbon atom arrange in the shape of a full football. ठीक है, ये फुलरीन कौन सा है? बकमिंस्टर फुलरीन। ठीक, सबसे पहला फुलरीन है ये। अगली बात कर लेते हैं तो हाँ, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? इसमें हमारा आंसर हो जाएगा जो हमने देख लिया। हमने क्या क्या देखा इसमें कि कार्बन अपनी कैरेटिनेशन प्रॉपर्टी शो करता है, carbon carbon covalent bonding show करता है, फिर कार्बन के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये शेयर करता है, तो इसमें कोवेलेंट बॉन्डिंग बनाता है। ठीक है, ये सब हमने पॉइंट्स इसमें करे। फिर हमने इलेक्ट्रोपी भी देख ली इसमें अपनी कार्बन की कि तीन तरह के इलेक्ट्रोप्स इसमें पाए जाते हैं। ठीक है, फिर sodium carbonate is a basic salt because it is a salt of. अब देखिए ये क्वेश्चन ना आपका क्लास एट्थ क्लास टेंथ की एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है। तो आइए इसकी रिएक्शन देख लेते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट क्या हो गया, N A two C O three, ये सोडियम कार्बोनेट है। जब हम इसकी हाइड्रोलिसिस करा देंगे, वाटर के साथ रिएक्शन करा देंगे, तो ये क्या बना लेगा, एन ए ओ एच बना लेगा plus H two C O three बना लेगा। ठीक है, तो एन ए ओ एच क्या हो गया, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस होता है एन ए ओ एच, और H two C O three क्या है, वीक एसिड है। तो इसका मतलब ये किस किस चीज से बना हुआ है हमारा, क्या ये स्ट्रॉन्ग एसिड है? नहीं, स्ट्रॉन्ग एसिड तो नहीं, वीक एसिड की बात हो रही तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया। वीक एसिड है, हाँ वीक एसिड है, वीक बेस है, नहीं स्ट्रॉन्ग बेस है, ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसका। इसका उत्तर क्या होगा आपका, option number C, weak acid and a strong base. मैं रिएक्शन यहाँ पे लिख दे रही हूँ जिससे कि आप जब पढ़ेंगे तो आपको रिएक्शन आपको याद हो जाएगी। N A C O three ये जब हमने हाइड्रोलिसिस कराई तो ये क्या बना, एन ए ओ एच बना, प्लस आपका क्या बन गया, H two C O three, जिसको आप क्या बोल देते हैं, कार्बोनिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। कार्बोनिक एसिड बना और कार्बोनिक एसिड कैसा है, वीक एसिड है, और ये NaOH क्या है आपका, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड ये आपकी मैंने यहाँ पे लगाई है, जिसमें आपको ये आपको सारे acid, strong acid, strong base, weak acid और वीक बेस याद रखने हैं, क्योंकि इनसे क्वेश्चन बन जाता है। कैसे बनता है, जब आप आ, कुछ पीएच वाले क्वेश्चंस करते हैं तो आपको ये याद करना जरूरी हो जाता है। स्ट्रॉन्ग एसिड्स आपके क्या हो जाएंगे, एच बी आर, देखो एच सी एल तो पता ही है, एच सी एल पता है, H N O three, nitric acid, H two S O four, ये सब तो आपको पता है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेसिस क्या हो जाएंगे ये आप एक बार देख लेना। बी ए ओ एच हो जाएगा, सी ए ओ एच हो जाएगा, एल आई ओ एच हो जाएगा, lithium hydroxide, potassium hydroxide, N A O H, फिर स्ट्रॉन्शियम हाइड्रोक्साइड। अब वीक एसिड में कौन कौन से हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है कि आपका एसिटिक एसिड वीक होता है, ठीक है, कार्बोनिक एसिड वीक होता है, फॉर्मिक एसिड वीक होता है। फॉर्मिक एसिड कहाँ मिलता है, एंट स्टिंग में मिलता है, आपको याद है, एंट स्टिंग की बाइट में, ठीक है। फिर आपका हाइड्रो हाइड्रोसाइनिक एसिड होता है, फिर हाइड्रोफ्लोरिक एसिड होता है, ठीक। फिर वीक बेसिस कौन कौन से हो जाएंगे, अमोनिया है, डाइथाइल अमीन है, ठीक है, मिथाइल अमीन है, फिर सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट ऐसा लगता है कि ये स्ट्रॉन्ग बेस है, पर याद रखेंगे वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों का गलत होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट आपका वीक बेस होता है। इस पॉइंट को आप याद रखेंगे, इस स्लाइड को भी आप याद रखेंगे, मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूंगी टेलीग्राम पे, ठीक है। तो आज के पार्ट में इतने ही क्वेश्चंस थे। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा, और इसका पार्ट टू मैं आपको कल पोस्ट करूंगी।